जैसे राम जैमा मुंडमाले नीम मैं योगी सी प्रकाशना तौंत्रोगुर्य चनल में अब सभी का फिर से एक बस स्वागत करता हूँ बिशह है अपने प्यार को पाने का सबसे आसान एवं सठीक उपाए प्रयोग है दिश्टी सकती से आकर्शन और वशीकरन करने का तिब्र प्रभावसाली तांत्रिक वशीकरन उपाए पहली बार आप लोग यह सुनेंगे यह प्रयोग पौद्धुती टेक्निक और नियम आप लोगों को अनुखा लगेगे इतना मैं आप लोगों को वीडियो सुरू होने से पहले ही गैरेंटी देता हूँ धेरे पुर्वक बिना स्कीप किये वीडियो को सुरू से अंतक देखे चोटा सा वीडियो बनाता अभी आप लोगों के लिए मैं content creator हूँ, मुझे वैसा ही बनाना पड़ेगा वीडियो आप लोग के लिए, तो ये जो अनुस्ठान है, किसी भी सुक्ति थी, नहीं मिले तो सिधा सनी वार, मसीगन का नियमी यही है, अगर ये अनुस्ठान आप लोग करते हैं, कोई जगा पर जाने का जरूरत नहीं है, नोटिफिकेशन बेल कॉल किजे चलिए, मैं आज का अनुस्ठान सुरू करता हूँ, मेरे वीवर्स, ये जो प्रयोग है, सुंदर प्रयोग है, सांतिम्न प्रयोग है, किसी कुन बीना नुक्सन पहुंचे, आपका वनकामना पूर्ण कर देगा, मंत्र को देखिए कितना अचना कितना सुंदर है, तांतिम्न प्रयोग कितना सुंदर तरीकिये से सावरुक्तम इस मंत्र में डाला गया है, इस मंत्र को थोड़ा सा मेहनत लगेगा मित्रो, कई लोग आकर मुझे बोलते है, गुरुजी जेनुइन कॉंटेंट चाहिए, चाहिए मुस्कील हो, साधन होना चाहिए, असली प्रयोग होना चाहिए, कोई लकली प्रयोग हम लोग को देखना नहीं है, आपके चनल मिसली हम लोग आया है, जेनुइन चाहिए चीज, तो ये जेनुइन आपके लिए है, आप लोग को निराश ना करते हुए एक प्रयोग लाया हूँ, जो मूझ को म मंत्र सिद्ध यह मंत्र फुरुष निखीस इस में कर सकते हैं पुरुस तो अपना मूच को मौड़ते हुई करेंगे च्रीका Сейчас कैसे करेंगे आगे वीडियो में बताऊंगा महिला लोग के लिए भी उपाय है दोनों स्तिरी पूर्स दोनों के लिए उपाय है निस्चिंत रहिए वीडियो को देखिए ये अनुस्ठार मंत्र आप लोगों को दसजार बार जाब करना है सोच लीजिए एक दिन में कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है नहीं कर सकते हैं तो कम से कम तीन दिन में दसजार जाब कॉम्प्लीट कीजिए उसके बाद ब्राम्भन को भोजन करवाईए हवन करने का इस सास्त्र वीधी में कोई वीधी तो है नहीं इच्छा होता हवन कर सकते हैं मंत्र बोलकर पीछे स्वाव लेक जरूर कीजिए अभी इस मंत्र को संपूर्ण प्रोसेस कॉम्प्लीट हो जाने के बाद आप लोग का सरीव में उर्जा अंदरों निस सक्ती जिसको बोलते हैं आटोमेटिक वो पैदा होगा जब भी किसी वेक्ति को देखकर आप लोगी मंत्र को परहेंगे मंत्र तो याद हो जब दसाजा जब भी मंत्र को आप लोग को पार्ट करेंगे मंत्र आपका कंटेस्ट हो जाएगा पूरुस जब किसी वेक्ति को देखकर इस मंत्र का एपलाई करेंगे समापदात भेखती जरूर आप से प्रभावित होगा जरूर आपको जांता नहीं है पहचानता नहीं है फीर भी आप से आकरसित होगा बॉडी में चमक, आखों में चमक, मैं पहली भी बोल चुका हूँ, वशीकरन होता है दृष्टी सक्ती से, वशीकरन होता है छूने से, किसी को छूने से, वशीकरन होता है बाक्र सक्ती से, वशीकरन होता है मंत्र सक्ती से, बाकी अभी वशीकरन का कई पोकर का नियम रेडी ह हुआ है उस अब से वसी करण हो सकता है मुझे ठीक से पता नहीं है बाकी समझदार है अप लोग ठीक है यह तीन-चार मेथोड जो है मेरा बना हुए नहीं है आगम में महादेब ने जब सट करम को रचना किया था उसमें ही तीन-चार भाग को बोल के रखे थे इस इस भाग स है इससे बसी करण हो सकता है इसमें उपर ए ग्रेड है बी ग्रेड है सी ग्रेड है डी ग्रेड है ऐसे ग्रेड भी है इसमें सबसे बहतरीन जो पाए है यह आज आप लोग के लिए लाया हो दिरिश्टी सक्ति सबसे बहतरीन सबसे वहतरीन उपाए ये दिष्टी सकते ही विभा का समय में स्त्री मनें पती और पत्नी लड़का और लड़की एक दुसरे को ऐसे देखते है ठीक है जिसको बंगला में सुभो दिष्टी बोलते है सुभो दिष्टी एक पुकार का वशी करन एक दूसरे को बिना पलग जपकाय ऐसे देखे पंडित सामने खड़ा है मंत्रों बोल रहा है और लड़का लड़के एक दूसरे को देख रहे है इसको तौंत्रों साबस्तर में एक पुरकर का वशीकरन बोला गया है निश्पालोक दिश्टी से एक दूसरे को देखना वशीकरन का एक ही रूप है वही रूप आज आप लोग के लिए लेके आया हूँ समझ गए तो बहुत अच्छा नहीं समझे तो फिर से वीडियो को एक बढ़ घुमा के सुरू से देखिए आसा करतों समझ जाएंगे हिंदी में बोल रहो बंगला में तो बोला नहीं मैं तो यह जो अनुष्ठान है पूरुस लोग ऐसे अपलाई कीजिए ध्यान रखे कभी भी किसी का संसार किसी का पड़िवार किसी का घर नस्ट करने के लिए तांतरीक प्रयोग का अगर अपलाई करते हैं उल्टा ओही प्रयोग आपके उपर आएगा अपका पड़िवार को तैसनेस करके छोड़ेगा यह सोच समझ कर प्रयोग को अपलाई कीजिए मजाक के रूप में अगर अतांतरीक प्रयोग को आप लोग लेते हैं experiment करना है ऐसा सोच का अगर अतांतरीक प्रयोग को ठेलना पड़ेगा यह अनुष्ठन के आप उरूस लोगों के लिए महिला लोग क्या करेंगे महिला लोग अपने पती के लिए हो किसी भी सास के लिए हो भाई के लिए हो बहन के लिए हो बाबा के लिए हो मा के लिए हो महिला लोग जब ये अनुष्ठान करेंगे अपने बालों को टच करते हुए मंत्र को देखे अपने बालों को टच करते हुए चोटी को टच करते हुए या बालों को टच करते हुए यह मंत्र को मात्र तीन बार बोले बस कामियाब की बिधीवत दसजार बार मंत्र को जाप करके अगड़ा यह प्रयोग आप लोग सक्टस्पुली कर सकते हैं कर पाए सारा जीवन यह मंत्र आप लोग को छोड़ेगा नहीं सारा जीवन यह मंत्र आप लोग को साथ में रहेगा और हर जगा में आप लोग का नाम होगा, यश होगा, पुती-पुती होगा, आप लोग को हर जगा में जैसे कोई जगा पे भासन आप लोग दे रहे हैं, सभा कर रहे हैं, आपका सब्द से, आपका दृष्टी से, आपका चावनी जिसको बंग लौट लेकिन सब्द कुछ ऐसा ही होगा जिससे आप लोग किसी विक्ती को वशीकरन कर सकते हैं भाइबरेशन मंत्र का पावार मंत्र का आप लोग को पता लगेगा आप लोग मेरे चैनल के साथ बनी रहिए सब्सक्राइब करके घंटे को दबा कर वीडियो देखिए पसंद सब्सक्राइब लाक किछिए और आपने दोस्तों के साथ बीडियो को सेर वि कर सकते हैं इससे मेरा चैनल ग्रोहगा पैसा मुझे मिलेगा नहीं कैसे मिलता है जो वीडियो में चलता है लागोड और है, हेट चने से लाख अडु़ों पे यूटूबर को नहीं मिलता है, जिन लोगों का मिलियान वीवर्स है, सस्काइबर है, उन लोगों को बहुत जड़ा पैसा मिलता है, मूझे उतना पैसा नहीं मिलता है, तो इसलिए आप लोग निश्चिंद रहें, मैं उतना पैसा मुझ छूट गया तो मुझे नीचे कॉमेंट करकर बताईए जैसा मैं वीडियो में बोला मंत्र वीडियो के नीचे बिवर्ण बॉक्स पर रहेगा जैसा मंत्र है बिल्कुल सेम टूसे मंत्र का वैसे हुच चरण करें उसमें कुछ भी परिवर्तन करने का जरूरत नहीं है मैं मंत् होकर जैसा मंत्र है वैसा ही पाट अनुष्ठन करें आज का अनुष्ठन लंबा हो रहा है एही पर बिराम देता हूँ हर्यों दस्ट